The internet is full of bro science, fake knowledge, half information or propaganda. Your quest of reliable, authentic health information ends here. So subscribe this channel and hit the bell icon, and you never have to go anywhere else ever again.
Protein in urine. नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर परमजीत, आप देख रहे हैं Dr.EDUCATION. तो urine main protein आ रहा है सर, क्या करूं क्या करूं, क्या मेरी kidney damage हो रही है, क्या कर रहा हूं मैं, क्या हो रहा है, what wrong am I doing और मैं कैसे इसे ठीक करूं। ये सवाल बहुत कॉमन है। तो प्रोटीन नॉर्मली यूरिन में नहीं होने चाहिए। आपके यूरिन में जैसे आप देख पा रहे हैं 95% वाटर होता है, उसके अंदर थोड़ा बहुत ammonia, sulphate, phosphate, chloride, magnesium, calcium, potassium, sodium, creatinine, uric acid, urea हो सकता है, बट प्रोटीन नहीं होना चाहिए। मगर अगर आपका प्रोटीन आ रहा है, प्रोटीन वो चीज़ है जो आपकी बॉडी के लिए जरूरी है, फंक्शनिंग के लिए जरूरी है, लेकिन प्रोटीन नॉर्मली ब्लड में पाया जाता है और आपके बॉडी के लिटरली हर चीज बनाने के लिए प्रोटीन यूज होता है। किडनी की बीमारी में प्रोटीन लीक हो सकता है यूरिन के अंदर, that is one reason, right. Even एक स्मॉल किडनी में थोड़ा डैमेज हो गया तो थोड़ा सा प्रोटीन आ सकता है। इसीलिए कहते हैं बहुत छोटी मात्रा में अगर यूरिन में आ रहा है तो it is nothing to be concerned about, एक आधा छोटा मोटा इशू है, but large large amount of protein in urine can indicate a kidney disease and constantly increasing amount, अगर बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, that means kidney damage भी बढ़ता जा रहा है। सो किडनी के अंदर, यूरिन के अंदर protein, urine normal urine routine microscopy test से हो सकता है। ज्यादातर जगहों पे केवल 50 रुपए का टेस्ट होगा, ज्यादा महंगा आता नहीं है इंडिया के अंदर, कई जगह और भी सस्ता होगा। और यूरिन रूटीन टेस्ट एक यूरिन एनालिसिस के पार्ट में केमिकली देखा जा सकता है। यूरिन एनालिसिस ऑफन आपके रूटीन हेल्थ एग्जामिनेशन में भी किया जा सकता है to look for और monitor kidney damage, right. Healthy kidney में यूरिन में प्रोटीन यानी अल्ब्यूमिन नहीं आएगा। देखो यहाँ पे ये ब्लड है, ये आया, यूरिन में नो एल्ब्यूमिन, खचक। डैमेज किडनी में एल्ब्यूमिन पास होगा, तो एल्ब्यूमिन मोटा मॉलिक्यूलर है, albumin is a protein, protein बड़ा मॉलिक्यूलर है। जैसे चाय की छन्नी में आपके चाय पत्ती नीचे नहीं आनी चाहिए, राइट। अगर एक छेद हो गया चाय की छन्नी में, एक आधी पत्ती की दाना आ गया, that does not mean कि छन्नी बेकार है, नहीं, that does mean कि छन्नी में माइनर डैमेज है। अगर आपका बार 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 डैमेज बढ़ता जाएगा तो और ज्यादा चाय पत्ती आती रहेगी। सेम गोज विथ here, जितना ज्यादा प्रोटीन उतना ज्यादा damage. So why you should do urine routine test? Urine test क्यों करना चाहिए? अगर आपको रेगुलर हेल्थ चेकअप में तो हो ही रहा है, कोई किडनी की बीमारी है तो करना है। अगर आपको यूरिन करने में इशू है, डिफिकल्टी यूरिनेशन, फ्रीक्वेंटली बार बार पेशाब आ रहा है, उल्टी नौशिया आ रहा है, खाने का मन नहीं कर रहा है, हाथ पैरों में स्वेलिंग आ रही है, थकान बहुत ज्यादा हो रही है, या फिर खुजली हो रही है शरीर में, तो ऐसे केस में किडनी का टेस्ट, यूरिन का टेस्ट होना जरूरी है। ऐसे में आपको करना चाहिए, ठीक है। और ऐसा जब आप करते हैं किडनी का टेस्ट, यूरिन का टेस्ट, तो यूरिन का सैंपल लेते समय क्लीन कैच सैंपल लेना जरूरी है। मतलब पहले हाथ धोइए, अपना जेनिटल एरिया धोइए, अपना मेन पार्ट, उसके बाद में आपने आदमियों ने पेनिस का टिप भी साफ करना है, फीमेल्स ने अपने लेबिया को सामने से पीछे तक क्लीन करना है, फ्रंट टू बैक, बैक से फ्रंट नहीं क्लीन करना, वरना एनस से गंदगी उठा के आप इन्फेक्शन खुद ही कर दोगे। सो सामने से पीछे, पहले भी बताया था मैंने कई वीडियोस में कैसे क्लीनिंग करनी है। और इसमें आप क्या करेंगे, फिर यूरिन करना शुरू करेंगे, और यूरिन करते हुए बीच में आपने यूरिन की जो धारा है उस धारा के बीच में क्लीन, यानी पहले पहले जो यूरिन आता है it is not clean, first होने के बाद बीच में आपने अपना वो डाल देना है कंटेनर, जिससे वो कंटेनर में आ जाए। That is called a clean catch urine sample. इसको कलेक्ट करना है आपने, एटलीस्ट आधा कंटेनर भर जाना या 2/3 कंटेनर भर जाना चाहिए, ठीक है। और क्या बोलते हैं इसको, कई बार लोग 2 कंटेनर भरवाते हैं, तो यूरिन फिर आप अपना फिनिश कर सकते हो, रोकने की जरूरत नहीं है। और वो सैंपल कंटेनर आपने अपने लैब में दे देना है, जैसे आपको इंस्ट्रक्शन दिया गया है कि वहां छोड़ दो, यहाँ रख दो, वो भी है, ठीक है। That's how it is. Home testing अगर आप करना चाहते हैं तो इस प्रकार की किट आती है जिसमें ऐसी स्ट्रिप्स होती हैं जिनमें अलग अलग कलर होता है, और जब आप उसे यूरिन करते हैं उस यूरिन में आपने ऐसा ही एक क्लीन कैच सैंपल लेना है और उस स्ट्रिप्स को आप उस स्ट्रिप को आप उसमें डाल देंगे। उस स्ट्रिप का फिर निकाल के देखेंगे, थोड़ी जितना टाइम लिखा है, 30 सेकंड लिखा है, 1 मिनट लिखा है, 2 मिनट लिखा है, उसमें जो कलर चेंज होगा उस कलर चेंज को आप उस लेबल, उस डब्बे से कंपेयर करेंगे तो आपको पता चल जाएगा उसमें प्रोटीन है कि नहीं, कीटोन है कि नहीं। ऐसी स्ट्रिप्स कीटोन के लिए भी आती है, प्रोटीन के लिए भी आती है, ठीक है। कई बार आपके डॉक्टर आपसे कहेंगे 24 our urine, 24 hour period के अंदर आप अपने सारी यूरिन इकट्ठा करिए। इसको भी कई बार बोलते हैं, तो because protein का जो लीकेज है वो कई बार अलग अलग टाइम पर अलग अलग हो सकता है, can vary throughout the day, right. So collecting several, इतने सारे सैंपल्स पूरे दिन में can also give you an accurate picture of your urine content, ठीक है। That's how it is. So इस टेस्ट के लिए कोई स्पेशल प्रिपरेशन नहीं चाहिए, खाली पेट नहीं चाहिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, और आप इसे नॉर्मली कभी भी कर सकते हैं। पर सुबह सुबह का सैंपल ज़्यादा प्रोवाइड करता है, तो सुबह सुबह फर्स्ट यूरिन या लेना ज़्यादा बेहतर है। There is no known risk for doing this test, कोई खतरा नहीं है आपको। रिजल्ट को देखने के लिए आप ये देखें, अगर ज़्यादा मात्रा में आपके प्रोटीन आ रही है, that does not mean कि आपकी kidney damage हो ही चुकी है, आपको ट्रीटमेंट की जरूरत है। कई बार बहुत ज़्यादा तेज़ एक्सरसाइज की है, स्ट्रेनस एक्सरसाइज की है, कुछ प्रकार की डाइट्स, कुछ बहुत ज़्यादा स्ट्रेस, प्रेगनेंसी या कई सारे ऐसे फैक्टर्स भी हैं जो टेम्पररीली स्ट्रेच कर देते हैं पार्ट्स को और यूरिन में से टेम्पररीली प्रोटीन लीक ज़्यादा कर सकता है, तो that is temporary, ठीक है। तो आपके डॉक्टर ऐसे में क्या करेंगे, थोड़े दिन के बाद और टेस्ट करा लेंगे या उसी समय एडिशनल टेस्ट करा के देखेंगे कि भाई आपके 24 hour urine sample, kidney function test और वो सारे टेस्ट में आगे कोई और गड़बड़ तो नहीं, ताकि ये जाने कि हाँ आपको कोई स्पेसिफिक बीमारी है या केवल ये आपके लाइफस्टाइल की वजह से बढ़ा हुआ है, ठीक है।
तो थोड़ा सा भी प्रोटीन आ गया तो डरने की जरूरत नहीं है। बट अगर कंसिस्टेंटली हाई लेवल्स हैं, बार बार हाई है, बार बार हाई है, consistently high, that means there is kidney damage, या फिर आपके अंदर बीमारी है, यूरिनरी ट्रैक्ट इंफेक्शन, लूपस, या फिर blood pressure, diabetes, pre eclampsia जैसी कंडीशंस। ज्यादा प्रेशर से ब्लड आएगा थोड़ा लीक कर सकता है, डायबिटीज kidney damage कर सकती है, प्री एक्लेम्पसिया यानी प्रेगनेंसी में ब्लड प्रेशर बढ़ जाना है ना, मार्ट ब्लड प्रेशर वो भी हो सकता है। प्री एक्लेम्पसिया अपने आप में लाइफ थ्रेटनिंग हो सकता है, खुद की मदर के लिए भी, बच्चे के लिए भी। कुछ टाइप के कैंसर्स में भी ऐसा हो सकता है। तो आपके रिजल्ट्स का मतलब क्या है, क्या kidney damage है आपकी, नॉर्मल है, फिजियोलॉजिकल है, इसके लिए आप अपने डॉक्टर से डिस्कस करें अपने यूरिन रूटीन माइक्रोस्कोपी रिपोर्ट के साथ। हमारा नंबर ये लिखा है, हमसे डिस्कस करने के लिए आप कर सकते हैं। सो याद रखें, आपके डॉक्टर का आप और आपके रेगुलर हेल्थ चेकअप से ही पता चलेगा कि आपको कोई यूरिन रिलेटेड, किडनी रिलेटेड बीमारी तो नहीं है। और जैसा आपको बताया गया है उतने रेगुलरली बार बार आप यूरिन एनालिसिस कर सकते हैं। तो ध्यान रखें, यूरिन का टेस्ट बहुत ज़रूरी है जो हर रूटीन चेकअप में होना चाहिए, जिससे बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी हमें मिल जाती है। सो I hope आपको इस वीडियो में कुछ सीखने को मिला होगा। तो कृपया इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और अपने दोस्तों को इस चैनल के बारे में बताएं। Thank you so much. This is Doctor Paramjeet. Stay connected, stay healthy.